Hello friends, आप सबका स्वागत है प्रभात एक्जाम में हमारे daily current affairs series में आज हम discuss करेंगे September 30 के current affairs तो चलिए शुरुआत करते हैं और यहाँ पर हम देखेंगे quotation, quotation यह कहती है कि history will judge us by the difference we make in the everyday lives of children हम अपने बच्चों की रोज मरा के जिंदगी में क्या बदलाव ला पाते हैं, उन्हें क्या value सिखा रहे हैं, उन्हें जीवन के बारे में क्या बता रहे हैं, उनको हम कितना protect कर पा रहे हैं, सुरक्षित रख पा रहे हैं, यह सब चीजें जो हम उने सिखाएंगी, सारा फरक इसी से पढ़ेगा, हमारी दुनिया, हमारा समाज, हमारा देश कैसा बनेगा, यह इसी चीज़ पर निर्भर करता है, क्यों मैं यह कोट लेकर आई, क्योंकि आज हम पढ़ेंगे पॉक्सों के बारे में, ठीक है, protection of children from sexual offenses, तो इस act के बारे में अगर हम पढ़ रहे हैं, तो हमे पता होना चाहिए, कि बच्चों की protection, उनको अच्छी values देना, क्यों इतना important है, तो जहां पर में बच्चों से related question आई, आप ये quotation वहाँ पर लिख सकते हैं, जो सवाल मैंने आप से कल की वीडियो में पूछे, उनको आज हम discuss करेंगे, आगे towards the end of the video, जैसा हम हमेशा करते हैं तो शुरू करते हैं, देखें, आज हमारा पहला topic जो है, वो है pink ball warm के बारे में, क्या होता है pink ball warm, पहले मैं आपको दिखा देते हूँ, ये होता है pink ball warm, एक कीड़ा है एक तरीके का, जो किसको infest करता है, मतरब किसके उपर लगता है, cotton के उपर लगता है, यहाँ आप देख हो रहा है, कि हर्याना और राजस्थान में, ये देखो, अकबार में आज ही के अकबार की क्लिपिंग है, कि राजस्थान से लेकर हर्याना में एक पैस्ट है, एक कीड़ा है, जिसने cotton की खेतों में तबाही सी मचा दी है, तो वो कौन है, pink ball warm है, इसका scientific name क्या है, पैक्तिनो फोरा गोसी पेला जो अभी न्यूज में था रिसेंसली, वो क्या है, क्या वो एक प्लांट की प्रजाती है, क्या वो कोटन की प्रजाती है, या कोटन पर लगने वाला एक कीड़ा है, क्या है वो है ना, तो ये बहुत ही destructive होता है, खुब तबाही मचाता है ये, और सभी ज जहां पर कोटन उगाया जाता है, वहां पर ये अक्सर देखने को मिल जाता है, तो इससे पूरी जो क्वालेटी है, वो तो कम हो रही है, उसके अलावा जो वजन होता है कोटन का, जितना यूजुली किसी खेत से हमें मिलता है, वो बहुत कम हो जाता है, जब इसका ये अक् बीटी कोटन, बीटी कोटन, आपको कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है कि क्या है ये बीटी, क्या ये एक वाइरस है, क्या ये एक बैक्टीरिया है, या ये फंगस है, क्या है बीटी, ठीक और उसके अलावे इसकी फुल फॉर्म भी आप लिखेंगे, यहां से ही मैं देखन चाहूंगे कितने बच्चों को इसके बारे में पता है और कौन डीप स्टडी करता है ना तो BT की फुल फॉर्म और BT क्या है बैक्टीरिया है वाइरस है फंगस है यह आपको मुझे बताना है कमें सेक्शन में यह हुआ आपका पहला कोश्चन आज का तो यहां हमने पड़ा प अबाही मचाई है पिंक बॉल वॉम में उनको सरकार सहीता प्रदान करेगी 10 दिन के अंदर अंदर तो इतना बड़ा इसका इंपक्ट रहता है क्या सिरफ कोटन को इंपक्ट करता है यह कोटन को तो करता है यह सबसे जादा उसके अलवा हिबिसकस हिबिसकस के ओता गुल हिबिसकस के फूल और ओकरा होती भिंडी तो इनके उपर भी यह इंफेस्ट करता है यहां आप इसकी लाइफ साइकल देख सकते हैं कि पहले एग होता है ठीक है फिर एग में से आपका पिंक बॉल वॉम लार्वा निकलेगा लार्वा फिर प्यूपा बनेगा और प्यूप से जुड़ी हुई है देखे यह टोपिक न मैं आपको करवा चुकी हूँ पहले एक जब हम एक करेंट अफियर सेशन ले रहे थे तब हमने बात करी थी इसके बारे में पर आज के अकबार में इंडियन एक्सप्रेस में बहुत बड़ी ख़बर बनकर आई है कि सेंसस को इत पहला सेंसस कब हुआ था और किसके अंडर हुआ था ठीक है चलिए आप सरफ एयर मेंशन कर देना कमें सेक्शन में और मैं समझ जाओंगे कि आप लोगों को याद है वो चीज़ पहला सेंसस कब हुआ था देखे यूजुली सेंसस जो है इसको जन गनना बोलते हैं हर दस सा में होती है इंडिया में 2011 में हुआ था आखरी सेंसस तो उस हिसाब सेब 2021 में होना चाहिए था पर अभी उसको और भी ज्यादर डिले कर दिया गया पहले तो कोविड की वज़े से डिले हुआ है ना कोविड आ गया तो कैसे घर घर जाके लोगों से उनका डेटा पूछा ज लिया जाएगा पर क्योंकि ये थोड़ा सा इंप्रैक्टिकल चीज़ है इसलिए डिजिटल और पेपर दोनों तरीके से सेंसस कंड़क्त किया जाएगा कैसा डेटा लेता है सेंसस उसमें देखा जाता है कि कितनी पोपुलेशन कहां रह रही है कि स्टेट में कितनी कौन करवाता है होम मिनिस्ट्री करवाती है उसमें कौन ओफिस ओफ रजिस्ट्रार जनरल है वो कंड़क्ट करता है सेंसस ठीक है हर 10 साल में होना चाहिए 2021 में होना चाहिए था अभी डिले हो गया है तो यहां पर एक क्वेश्चन यह है कि पहला सेंसस कब हुआ था अच्छा कि अभी लिखो कि कौन सा आर्टिकल है फिनेंस कमिशन का नेक्स्ट किस चीज में हल्प करता है अगर अभी फिनेंस कमिशन जो ग्रांट्स देता है स्टेट्स को वो इस बेस पे देता है कि कहां पर कितनी पोपुलेशन है तो अगर बहुत टाइम तक सेंसस से नहीं होगा कहीं पोपुलेशन बढ़ रही है घट रही है उसका हमें मालूम ही नहीं पड़ेगा तो जो वेलफियर स्कीम सैं पॉलिसईज हैं सरकारें जो नई मीटियां लेकर आते हैं वो सब मुश्किल हो जाता है क्योंकि हमें हिसाप नहीं रहता कहां पर कितनी पोपुलेशन है उस and उस टाइम 2011 के टाइम भारत की जन संक्या थी 121 करो दो phases में किया जाता है census पहला तो house to house survey होता है फिर population को गिना जाता है ठीक है जो भी सरकारे scheme नीतीज बनाती है for food distribution, education, sample selection ये सब census के data पे based होती है तो सबसे देखो जब भी हम means में answer लिख रहे होते हैं तो बार-बार हम क्या code करते हैं कि 2011 के census नहीं ये बोला है तो census का data बहुत ही reliable होता है, credible होता है, विश्वस निये होता है उस पर हम भरोसा कर सकते हैं तो इसलिए census time से time हो जाए ये देश की तरक्के के लिए बढ़िया रहता है अब हम बढ़ेंगे अपने अगले article की तरफ जो है नीफा वाइरस से जुड़ा हुआ देखे इससे पहले वाले sessions में हम जिकर कर चुके हैं H1N1 virus का ठीक है, इसके अलावा हमने AIDS के बारे में भी कल पढ़ा चिकनगुनिया, डिंग, ओ, मलेरिया, ये सब चीज़े भी मैं आपको बता चुकी हूँ तो आज जो हम discuss करेंगे वो है नीफा वाइरस नीफा वाइरस क्या है, एक zoonotic disease है सबसे पहले तो ये समझो कि एक वाइरस है अब ये कौन सा है, RNA है या DNA है, RNA फोम में है RNA क्या होता है, RNA होता है single strand और DNA होता है, उसमें double strand होता है, ये देखो, ऐसा होता है DNA double stranded, ये DNA है और ये single strand वाला RNA होता है तो जो अपना नीफा वाइरस है, ये एक RNA है जूनोटिक है, जूनोटिक का क्या मतलब होता है ऐसे कोई भी बिमारी जो जानवरों से इंसानों में फैलती हो एनिमल से humans में आ जाती हो, उसको हम क्या कहता है जूनोटिक है ये बिमारी, ठीक सबसे पहले कहां पे होई थी? 1998 में, 1998 में, मलेशिया, सिंगापूर वाले एरिया में तो वहाँ पे एक जगा है नीफा उसके नाम पे इसका नाम है नीफा वाइरस आज के अकबार में ये इसलिए था क्योंकि एक बच्चा है जिसको नीफा वाइरस हो गया था केरेला में और वो उससे उभर गया है मतलब उसका ट्रीट्मेंट सही हो गया है तो ये चीज़ खास क्यों है? क्योंकि कोई वेक्सीन नहीं है अभी तक हमारे पास नीफा वाइरस से लड़ने के लिए कोई ऐसी मेडिसन भी नहीं है कि ये दो और नीफा वाइरस से छुटकारा मिल जाएगा ठीक है एक बार हो जाता है तो ये जान लिवा बीमारी है नीफा वाइरस जो है पर इसका हम क्या कर सकते है जो भी सिंप्टम नजर आए जैसे फीवर है तो फीवर की दवाई दे दो ठीक है और कोई दिकत हो रही तो उसकी दवाई दे दो इसको बोलते सपोर्टिव केयर हम दे सकते है पर इसकी कोई वैक्सीन नहीं इंवेंट हुई अब तक और मुश्किल ह है काफी फैटल है फैटल मतलब डेथ रेट बहुत हाई होता है निफा वाइरस में तो केरेला में यह पहला हुआ है फिलाल और फ्रूट बैट जो होता है फ्लाइंग फोक्स वो इसको कोज करते हैं मैं आगे आपको फिच्चर दिखाऊंगी उसकी फ्रूट बैट की एक इसरा है बर्ड फ्लू तीसरा है सी है डेंगू और डी है स्वाइन फ्लू तो अब आपको मुझे कमेंट सेक्षिन में इसका सही जवाब देना अभी वीडियो पोस करो इसका अंसर लिको ठीक है जीका शोरी ह1, N1 इसके अलावा आप मुझे बताएंगे कि जो जीका वाइर और क्या इसके लिए कोई vaccine बनी हुई है या नहीं तो देखो कितना आपका comprehensively cover हो जाता है पूरा topic जो topic आज अखबार में आया हमने उसको भी discuss किया अखबार में जो खबर बनी उसको भी देखा उसके पीछे क्या खबर है वो भी जाना सारी उसकी science पढ़ी और उसके अलाव दिखाते हूं यह है flying bat ठीक है चमगादर बोलते हैं इनको शायता तो यह bat होते हैं इनके अंदर वाइरस आ जाता है नीफा वाइरस और फिर इनसे इंसानों में भी फैलता है तो इनसे दूरी बनाके रखनी चाहिए ऐसे समय में जूनोटिक है मतलब animals से humans में फैलता है फिर क्या है fever होगा, सिर्दर्ध होगा, vomiting होगी, muscle में pain होगा, खासी होगी, गला खराब होगा, सांस लेने में दिक्कत यह सब इसके symptoms हैं फिर diagnosis कैसे RT-PCR टेस्ट करते हैं और treatment क्या है supportive care ही दे सकते हो कोई vaccine तो है नहीं और कोई दवायां भी नहीं है specifically NIFA वाइरस की तो जो close contact है animals के साथ या जैसे कई बार fruits में, अभी क्या है bat जो है उसके अंदर वो virus आ गया और वो कोई fruit खा रहा है और उस fruit को फिर बाद में humans ने खा लिया, तो humans में भी वो चीज़ आ जाएगी ना, तो इस तरीके से अपना बचाव करना होता है NIFA virus से, यहाँ पर हमने द नेक्स टॉपिक है POXO Act, यह बहुत important है, देखिए देश भर में जितने भी बच्चे हैं, उनके खिलाफ बहुत सारे crimes होते हैं, तो जो sexual assault या योन संबंद बनाए जाते हैं बच्चों के साथ, तो वो अपराद है, है ना, illegal है, तो इन चीज़ों से बच्चों को बचाने के लिए ये Act लाया गया 2012 में, और इंडिया ने साइन किया हुआ है United Nations की Convention, चलो, यहाँ पर मुझे United Nations का Year of Formation बताओ, कब बना था United Nations, तो United Nations की Convention है, उन Rights of Child के बच्चों के अधिकार क्या होने चाहिए, इंडिया ने उसको साइन किया हुआ है, रैटिफाई किया हुआ है, तो उसके संदर में फिर इंडिया ने 2012 में अपना ये Act भी बनाया, Prevention, Protection of Children from Sexual Assaults, ठीक है, यह अपना Act है, और अब आप मुझे यह बताएंगे कि जो Constitution है, क्योंकि यहाँ पर क्या लिखावे, लो कमिशन का जिक्र है, कि लो कमिशन की रिपोर्ट आई है, अब आप मुझे जो भारत का सवीधान है, Constitution है, उसमें क्या लो कमिशन का जिक्र है या नहीं, जैसे Finance Commission है, उसका एक पर्टिकुलर आर्टिकल है आपके Constitution में, ठीक है, और वो आर्टिकल कौन सा है, वो तो आप बताएंगे मुझे comment section में, मैंने पहले भी यह सवाल पूछा आपसे, अच्छा क्या लो कमिशन का कोई ऐसा आर्टिकल है, क्या लो कमिशन Constitution में mentioned है, यह चीज़ आप मुझे बताएंगे, yes या no, ठीक, फिर यह जो एक्ट है, पोक्सो एक्ट, इसके तहित अलग-अलग सजाई मिलती है, जितना गहरा या जितना बड़ा क्राइम होता है, उस हिसाब से सज मिलती है, चाइल्ड यहां किसको माना जाता है, कोई भी ऐसा, जो अठारा साल से कम हो, उसको चाइल्ड माना जाएगा, और यह जो एक्ट है, यह जेंडर न्यूटरल है, जेंडर न्यूटरल मतलब यह यह मानता है, कि जो sexual assault है, harassment है, यह एक बच्चा, जो लड़का है, उस 12 साल से कम है, तो यह है आपका पोक्सु एक्ट, और इसके आगे, इसके आप रावधान देख सकते हैं, कि जो sexual assault, अगर 12 साल से कम बच्चे के साथ होता है, तो जो जिसमें किया है, जो accused है, उसको कम से कम 20 साल की सजा तो मिलेगी जेल में, lifetime, आज इवन कारवास भी मिल सकता है, और बहुत aggravated sexual assault होता है, तो उसकी सजा 7 से 10 अल बढ़ा दी गई है, और 16 साल से कम बच्चे के साथ अगर वो किया जाता है, यह अलग-अलग definitions होंगी, इनकी low में न, aggravated sexual assault क्या होता है, तो उसकी सजा है 20 साल, अच्छा, अगर आप बच्चों का इसमाल pawn बनाने में करते है, कोई भी इनसान, तो उसकी भी सजा है 5 से 3 साल की जेल में, और अगर चाइल्ड पोन किसी के पास मिलता है, किसी ने स्टोर किया हुआ है, तो उसके उपर भी 1000 रुपय का फाइन, यह सब चीजें हैं, पोक्सो एक्ट से जुड़ी भी, अब बढ़ेंगे हमारे उस segment की त यह है, आपके कौन से दो स्टेट्स हैं, करनाटका है, करनाटका से कावेरी रिवर निकल रही है, ठीक है, और देन इट इस एंटरिंग इन्टू तमिलनाडू, तो जो पानी है, वो इनके बीच में फाइट है, बिट्विन तमिलनाडू और करनाटका, इवन पुडुचेर is also involved in this fight, कि इसका पानी किसके पास कितना जाई, यह लड़ाई है, बहुत time से चल रही है, this is your कावेरी रिवर बिट्विन करनाटका और तमिलनाडू, ठीक है, तो यह पूरा इशू क्या है, इसको डिटेल में समझते हैं, देखें यह डिस्प्यूट बहुत पुराना है, प बहुत बड़ी नदी है, इसको दक्षन गंगा बोला जाता है, तो इसके बेसिन से पानी मिलता है, करनाटका जहां से अराइज होते हैं, उसको तो मिलता ही है, पिर तमिलनाडू में भी जाता है, केरल को भी से पानी मिलता है, और पुडू चेरी को भी, तो इन चारों में ह मीशा से यह fight रही है पर जादा fight रही है करनाटका और तमिल नाडू में यह क्या बोलते देखो करनाटका से originate कर रही है रिवर तो करनाटका बोल रही कि हमारे यहां तो पहले ही हमें पानी की जादा जरुवत है agriculture है बारिश कम हो रही है तो हम इतना पानी नहीं दे पाएंग जितना जो बोला गया है कि तमिल नाडू को देना चाहिए और इस पर यहां पर बार बार fights होती रहती अभी क्या है कि कावेरी वोटर रेगुलेशन कमेटी थी एक उसने recommend किया था कि करनाटका को 300 क्यूसेक पाने release करना चाहिए तमिल नाडू को ठिक है बट अभी क्या करना करनाटका में बंद declare किया गया तो यह तो खबर है पर यह एक छोटी सी खबर है ना बड़ी बात यह कि बहुत सालों से यह fight चल रही है यह dispute चल रहा है और 1990 में 1990 में tribunal बनाई गई थी एक कि आप बताओ किस तरीके से पानी देना चाहिए किस तरीके से पानी शेयर करना चाह चाहिए इन स्टेट्स को आप समझ सकते कि कितना political और कितना surcharge issue था यह कि 17 साल लगे उस tribunal को अपना फैसला देने में 2007 में उसने फैसला दिया और अलग अलग बताया कि इतना पानी जो है अलग अलग स्टेट्स को मिलना चाहिए उसके अंडर तो उसके बाद यह बनी है जो कावेरी वोटर regulation committee है और कावेरी वोटर management authority है तो यह सब बनी और इनको यही काम मिला था कि आप वोटर sharing implement करवाएंगे पर फिलहाल यह dispute चल रहा है दोनों states के बीच में और इसकी वज़े से यहाँ पर बंद भी था जो ट्राइबिनल बना था उसने क्या बोला था कि जो टो इनके बीच में dispute रहा है यहाँ पर आप देख सकते हैं मैप में चलिए आगे बढ़ते अच्छा अभी आप मुझे बताए कि जैसे यहाँ पर कावेरी पर dispute है बिट्विन तमिलनाडू और करनाटका ऐसा कोई एक और रिवर बता दो मुझे जिसके उपर दो states के बीच में fight ह है या dispute है चीक है मैं आपको चलो example दे सकती हूँ जैसे हर्याना और पंजाब इनके बीच में एक रिवर को लेकर बहुत जादा water sharing को लेकर fight है तो वो आपने मुझे बताना है कि यह कौन सी रिवर है जिसके उपर यह fight है या आपकी कोई और example भी दे सकते हैं with this we have discussed the important topics जो आज के newspapers में थे और अब हम answers discuss करेंगे तो जो कल मैंने सवाल पूछे थे नमीता ने गोतम ने उनके सही जवाब दिये है its day जो है पहले December को मनाया जाता है 1st of December then paddy की मैंने आपसे varieties पूछी थी तो उसमें धान जिसको बोलते है पूसा, अनामिका, जया, ओस, बोरो है ना यह सब है paddy की varieties गेहू की varieties क्या है करण, एश्वर्या, सोना, लिका, कल्यान, सोना अब आज मैंने क्या पूछा कि जो cotton है, cotton कोई हम बोलते है BT cotton तो इसकी full form बतानी है और यह bacteria virus क्या है यह बताना है इसके अलावा और भी जो सवाल मैंने पूछे हैं उन सबके जवाब ज़ादा से ज़ादा लोग आप दें comment section में है ना उससे आप ही की तयारी बढ़िया और मुला सा नीमोनिक याद करवा देती हूँ, तारीक, T-A-R-I-K, तुर्कमेनिस्तान, एजरवेजान, रश्या, इरान और कजाकिस्तान, यह है कैस्पियंसी के आसपास, तो कैस्पियंसी के आसपास कौन कौन से countries है, तारीक याद रख लेना, T-A-R-I-K, तो आपको रहे हैं, थांक्यू सो मच,